नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे शो में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। आप देख ही रहे हैं आजकल विपक्ष का आचरण किस तरफ जा रहा है, कहूँ कि कितना गिर रहा है। उनकी बेशर्मियों पे गुस्सा नहीं, अब तरस आने लगा है। अब देखिए, संसद भवन में 13 दिसंबर को दो लोग लोकसभा के कार्रवाई के दौरान दर्शक दीर्घा से जंप करते हैं और कैनिस्टर से रंगीन धुआं छोड़ने लगते हैं। इसके बाद अफरा-तफरी मचती है। हालांकि अब इसके पीछे जो भी लोग हैं सब पुलिस की गिरफ्त में हैं। पूछताछ में काफ़ी कुछ बातें बाहर निकल के आ रही हैं और एक तरह से ये समझ लीजिए कि पूरी प्लानिंग जो है वो खुल रही है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है, जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, जो सबसे बड़ा अपडेट है आज का, वो ये है कि देश के प्रधानमंत्री ने भी पहली बार ये कहा है कि ऐसा लगता है कि संसद में घुसपैठ करने वालों को उनका समर्थन मिल रहा है, यानी कि विपक्ष का समर्थन मिल रहा है। उनका ऐसा कहने के पीछे वजह भी है, उस पर भी मैं आगे बात करूंगी, लेकिन आप हद तो देखिए, इस प्रकरण के बाद विपक्षी दलों ने संसद में हंगामे शुरू कर दिए हैं। अब ऑब्वियसली जब कार्रवाई वहां की चलानी है तो जो सांसद शोर मचाएंगे तो उनको बाहर का रास्ता दिखाया ही जाएगा, क्योंकि अभी बहुत सारे महत्वपूर्ण चर्चा होनी है, मसलों पे बातचीत होनी है, लेकिन ये लोग कोई बात आगे ही नहीं बढ़ने दे रहे हैं। और एक और शर्मनाक बात है, अभद्र तरीके से प्रदर्शन कर रहे हैं। अब तक 138 सांसदों को निलंबित किया जा चुका है। हो सकता है शाम तक इनकी संख्या कुछ और बढ़ जाए, क्योंकि ये लगातार वहां पर बुरा प्रदर्शन कर रहे हैं। यही नहीं, इन लोगों ने स्पीकर और उपराष्ट्रपति यानी कि जगदीप धनखड़ जी की नकल उतारी, संसद के बाहर उनका मजाक उड़ाया। ये सब देख करके लग रहा है कि सच में विपक्ष इस समय बौखला गया है। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी विपक्ष के इस व्यवहार पर आपत्ति जताई है। संसद भवन की लाइब्रेरी बिल्डिंग में मंगलवार को उनकी अध्यक्षता में भाजपा के संसदीय बोर्ड की बैठक होती है। इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित करते हैं और उसी के दौरान उन्होंने जो कुछ भी ये हो रहा है, संसद के बाहर जो प्रदर्शन चल रहे हैं और संसद के भीतर जो एक अटैक करने जैसा ड्रामा किया गया और जो सुरक्षा में लैप्स हुआ, उन सब पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बात की और उन्होंने एक बहुत ही गंभीर टिप्पणी की है। दोस्तों, आप अंडरलाइन कीजिए। उन्होंने ये कहा कि सांसदों ने ये तय कर लिया है कि उन्हें लोकसभा में अब वापस नहीं आना है। अगर इन सांसदों का ऐसा ही रवैया रहा तो समझ लीजिए कि इन्हें इस ताकत के साथ ही लोकसभा में वापस नहीं आना है, क्योंकि इनका आचरण ऐसा है। अब आप देखिए कि ये इतनी गंभीर टिप्पणी प्रधानमंत्री ने क्यों की? ये सब लोग इकट्ठा होकर के संसद के बाहर प्रदर्शन कर रहे हैं उन सांसदों के लिए जिन्हें सस्पेंड किया गया है। अब एक सांसद मिमिक्री कर रहा है, मजाक उड़ा रहा है, दूसरा उसकी वीडियो बना रहा है। तो ये बात कहीं ना कहीं सभापति और उपराष्ट्रपति धनखड़ को भी बुरी लगेगी और ये वैसे भी नॉर्म्स के खिलाफ है। उपराष्ट्रपति का जो पद होता है और राष्ट्रपति का जो पद होता है, उसका कद आप समझते हैं क्या होता है। उनका इस तरीके से मजाक उड़ाना यानी कि ये लोग अपने आप को ही अपना कद छोटा कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इनके आचरण पे ये भी कहा कि कुछ लोग ये सोचते हैं कि कुछ रचनात्मक और अच्छे काम किए जाएं, लेकिन कुछ लोग इससे बहुत डिफरेंट सोचते हैं कि संविधान के हिसाब से विपक्षी दलों को मुद्दे उठाने का अधिकार है, लेकिन हंगामा नहीं करना चाहिए। संविधान और संसदीय व्यवस्था के अपमान अगर विपक्ष के एजेंडा है तो ये बहुत ही दुखद है। और अब आप मोदी जी का स्टाइल तो जानते ही हैं। मोदी जी इस तरीके से बात करते हैं जैसे वो अपनी बैठकों में भी होते हैं ना, तो आपको ये एहसास नहीं होगा। वो अपने परिवार की तरह बैठते हैं। अगर उन्होंने विपक्षी सांसदों को बात की है तो उन्होंने अपने सांसदों को भी नसीहत दी है। ये ठीक वैसा ही है जैसे एक पिता परिवार में बैठे होते हैं तो अगर कोई गलत काम कर रहा है तो पिता उनको भी डांटते हैं, लेकिन जो दूसरे बच्चे हैं उनको भी नसीहत देते हैं। तो नरेंद्र मोदी ने अपने सांसदों को भी, यानी कि बीजेपी के सांसदों को भी ये नसीहत दी कि विरोध के जवाब में वो मर्यादा में ही रहें, संविधान का सम्मान और संसदीय नियमों के पालन की सलाह उन्होंने अपने भाजपा के सांसदों को दी और कहा कि जो जनादेश का सम्मान है उसे बना करके रखें। और बैठक में संसद में हुई घुसपैठ का भी जिक्र हुआ और उन्होंने ये कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, कि हर वो शख्स इसकी निंदा करेगा जो लोकतंत्र में भरोसा रखता है। ये सब जानकारियां जो है मीडिया को प्रहलाद जोशी देते हैं कि ये साल की आखिरी बैठक थी और भाजपा के संसदीय दल की और पीएम ने इस दौरान ये याद दिलाया कि वो दिल्ली में रहे तो इस बैठक में हमेशा शामिल हुए। अब ये भी एक अच्छी बात है, अगर वो दिल्ली में है तो वो इस बैठक में हमेशा शामिल होते रहे हैं, यानी कि एक अनुशासन, यानी कि एक कनेक्टिविटी। उन्होंने कार्यकर्ताओं के लिए सम्मान की बात की, विचारधारा के लिए जीने मरने की बात की और कई और बातें भी हुई। मसलन इंडिया अलायंस की बैठक पर भी उन्होंने तंज कसा। भारत का भविष्य उज्जवल बनाना है, इसे उन्होंने भाजपा की सोच बताया। और प्रधानमंत्री ने ये भी कहा कि विकसित भारत संकल्प यात्रा में सहभागिता का अनुभव साझा आ, करने से लोगों में एक विश्वास बढ़ गया है। और हाल ही के जो चुनाव हुए हैं उनमें जो लोग हारे हैं, यानी कि ऑब्वियसली विपक्ष पे उन्होंने कटाक्ष किया कि वो जिस तरीके की भाषा बोल रहे हैं उससे ये लगता है कि वो संसद में हुई घटना का समर्थन कर रहे हैं। दोस्तों, आप इस बात को अंडरलाइन कीजिए कि अगर प्रधानमंत्री ये कह रहे हैं कि हाल ही के चुनाव के बाद जो दल ऐसी भाषा बोल रहे हैं जिससे ये लग रहा है कि वो घटना का समर्थन कर रहे हैं, यानी कि संसद की जो घटना हुई है उसका समर्थन कर रहे हैं। आप भी जान रहे हैं कि जो लोग पुलिस की हिरासत में हैं उनसे जो जानकारियां निकल के आ रही हैं उन्हें अलग रखिए और उनका सोशल प्लेटफॉर्म पर अगर आप प्रोफाइल देखें तो उससे आपको उनकी सोच, उनके आचरण का पता चलता है। और ये लोग जो पुलिस की हिरासत में हैं पूरी तरह से आंदोलनजीवी हैं, चाहे वो आंदोलन जंतर मंतर पे हो पहलवानों के साथ, चाहे वो आंदोलन हो किसानों के साथ, चाहे वो शाहीन बाग का आंदोलन हो, चाहे फिर वो बीबीसी की आ, जो उनकी डॉक्यूमेंट्री थी उसको लेकर के जेएनयू में आंदोलन हो, इन सब में इन लोगों का दखल रहा है। कौन जो इस समय पुलिस की हिरासत में है, तो उससे इनका माइंडसेट पता चलता है कि ये किसे सपोर्ट कर रहे हैं। अगर नीलम की बात करूं तो वो कांग्रेस को सपोर्ट करती है। ये बात उसके जो भाषण है, उसके जो ट्वीट हैं किसान आंदोलन के दौरान के, उससे पता चलता है। प्लस इनके सपोर्ट में किसान आंदोलनकारी क्यों आके खड़े हो गए, ये भी तो सोचने की बात है ना। प्रधानमंत्री ने अगर इतनी बड़ी बात की है, इतना इतना गंभीर उन्होंने एक वक्तव्य दिया है, तो इसके पीछे कोई सोच है, कोई लॉजिक है उनके पास। और हमेशा आपने भी देखा है और मैं भी हमेशा ये महसूस करती हूँ कि जब नरेंद्र मोदी कुछ कहते हैं ना तो उसका बहुत बड़ा मतलब होता है। अब आप देखिए, जिस दिन आ, संसद में सेशन शुरू होता है, द वेरी सेम डे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बात की थी कि जो तीन राज्यों की हार है उसका गुस्सा सदन के अंदर नहीं आना चाहिए। शायद से उन्हें विपक्ष का आभास हो गया होगा, क्योंकि हम लोग सब साथ ही तो रहते हैं, तो एक दूसरे के बिहेव को भी समझते हैं, तो उन्हें कहीं ना कहीं ये लगा होगा कि ये कुछ करेंगे। अब कुछ करा तो क्या उन्होंने बहुत बड़ा कुछ कर दिया। और इसी बीच संसद में ये घटना भी होती है। अब ये उस घटना में जो लोग हिरासत में हैं और ये पूरी घटना का समर्थन कर रहे हैं, ये अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कह रहे हैं तो फिर ये बहुत ही सीरियस बात है। और ये भी हो सकता है कि उन्हें जो जांच चल रही है, जो जांच एजेंसियां इसमें लगी हुई हैं, वहां से कुछ इनपुट मिल रहे हों, उसके आधार पे उन्होंने ये बात कही हो। प्रधानमंत्री के संबोधन का जो सार था ना, वो ये है कि विपक्ष ने विपक्ष में रहने का मन बना लिया है और ऐसा लगता है कि संसद में घुसपैठ करने वालों को उनका समर्थन है। और लोकसभा चुनाव 2024 पर उन्होंने जो कहा वो ये है कि इस मीटिंग हॉल में जो कुर्सियां खाली हैं वो अगली बार भर जाएंगी, यानी कि उन्हें अपनी जीत का, जीत से भी ज़्यादा अंदाज अभी से लग रहा है। वो इतने कॉन्फिडेंट हैं कि मीटिंग हॉल जहाँ पर बैठ के उन्होंने ये बात की, वहाँ पे कुछ कुर्सियाँ खाली होंगी, तो उन्होंने ये उम्मीद जताई कि ये कुर्सियाँ अगली बार भर जाएंगी। ये अगर ऐसा वो फील कर रहे हैं तो it means उनकी तैयारी कितनी सॉलिड है। और विपक्ष, विपक्ष कहाँ अपना समय ज़ाया कर रहा है, कहाँ अपना समय वेस्ट कर रहा है। देखिए, तीन दिन से वो हंगामे कर रहे हैं, हंगामे करके अपना तो समय नष्ट कर ही रहे हैं, सदन का समय भी नष्ट कर रहे हैं। तो ये सब जो आचरण है ना विपक्ष के, ये उन्हीं के लिए जाकर के उन्हीं पे अटैक करने वाले हैं। क्योंकि जिस तरीके से आज उन्होंने उपराष्ट्रपति और स्पीकर धनखड़ जी के खिलाफ जो बात कही है, जिस तरीके से उनकी नकल उतारी है और जो संसद के बाहर बैठ के वो मिमिक्री कर रहे हैं और rahul gandhi उसको शूट कर रहे हैं, it's a you know height of nuisance. इससे घटिया और कुछ नहीं हो सकता। rahul gandhi भले ही उसमें ऑफिशियली कांग्रेस पार्टी में किसी प्रोफाइल में नहीं है, लेकिन अगर देखा जाए तो कांग्रेस का चेहरा तो वही है ना। क्या उन्हें ऐसा आचरण करना शोभा देता है? वो अपनी प्रोफाइल को सुधारने के लिए कई महीनों से बहुत कुछ करते आ रहे हैं। कभी वो तोड़ो-फोड़ो यात्रा कर रहे हैं, कभी मैकेनिक बन रहे हैं, कभी वो धान बो रहे हैं, कभी आ, बहुत कुछ कर रहे हैं, ट्रक राइड कर रहे हैं। और ये जो उन्होंने हाल ही के दिनों में एक्ट किया है, इससे उनकी इमेज को एक बहुत बड़ा डेंट लगा है। ये वही rahul gandhi हैं जो संसद में हुई घटना को ये कह करके दूसरी तरफ टिल्ट कर रहे हैं कि ये घटना नरेंद्र मोदी की नीतियों के कारण हुई है, क्योंकि देश में बेरोजगारी और महंगाई है। आप सबको पता है कि कांग्रेस ने सत्तर साल तक, एक आध साल कम कर दीजिए इसमें, तो राज किया है। क्या उस दौरान महंगाई या फिर बेरोज़गारी नहीं थी? ये दोनों चीज़ें दोस्तों एक निरंतरता में चली चलती रहने वाली समस्याएं हैं। इनको टाइम टू टाइम फिल किया जाता है, उसके बाद ये फिर बढ़ती हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पॉपुलेशन का जो सिस्टम है वो कुछ इस तरीके का है। लेकिन अगर मैं महंगाई की बात करूँ तो आज की तारीख में आ, आपके आसपास जो जिन्हें आप गरीबी की रेखा से भी नीचे कहते हैं, वो भी लोग आपको भूखे पेट सोते हुए नहीं नजर आते होंगे, क्योंकि फ्री अनाज उन्हें दिया जा रहा है। उन पे महंगाई की मार का कोई असर नहीं है। और ये सब योजनाएं चला करके एक तरह से भूखे पेटों को भरने की जो जिम्मेदारी, जो कमिटमेंट नरेंद्र मोदी का है, इससे पहले क्या आपने कभी देखा? खैर, आप ये कहेंगे कि मैं सारी बात नरेंद्र मोदी की ही कर रही हूँ, लेकिन अगर मैं rahul gandhi को भी देखूँ ना, तो वो क्या कहते हैं, क्या एक्ट करते हैं। कुल मिलाकर के डे वन से ही ये लग रहा था कि जो शैतानी, जो अटैक, जो येलो फॉग सदन के अंदर उन दो लोगों ने किया, वो एक सोची समझी साजिश थी, जिसे आज देश के प्रधानमंत्री ने भी माना और उन्होंने कहा कि ये विपक्ष उन लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं। It means जो जांच है उसमें से पर्दे उठ रहे हैं और वो अब जांच का सार जो है वो प्रधानमंत्री तक पहुंच रहा है। इसी लिए उन्होंने ये बात कही है कि ऐसा लगता है कि जो उनके बोल बचन है उससे ये लग रहा है कि विपक्ष इस घटना का समर्थन कर रहा है। और उन्होंने विपक्ष के इस रवैये को इस घटना से भी ज़्यादा खतरनाक करार दिया है। ऑब्वियसली अगर हमारा विपक्ष ऐसी घटनाओं को सपोर्ट करता है तो फिर हम हम क्यों बात करते हैं कि दाऊद मर गया है या दाऊद जिंदा है? हमें जो हमारे आसपास लोग हैं उनमें दाऊद के चेहरे तलाशने चाहिए ना।
चिंता की बात तो ये होनी चाहिए, जिस तरीके से नरेंद्र मोदी ने ये कहा है कि विपक्ष का जो रवैया है वो इस घटना से भी ज़्यादा खतरनाक है। तो दोस्तों, आपने मेरा पूरा वीडियो देखा, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। लेकिन एक चीज़ जो मैं हमेशा आपसे कहती हूँ, आपको अगर मेरे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे आप लाइक कीजिए, लाइक का बटन दबाइए और खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।